नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका Santkripa Biology Classes में। एनाटॉमी ऑफ plant tissue पढ़ रहे थे अपन, या इंटरनल स्ट्रक्चर पढ़ रहे थे अपन प्लांट की, और उस प्लांट के इंटरनल स्ट्रक्चर में अपन ने डाइकोट स्टेम और मोनोकोट स्टेम को कंप्लीट कर लिया था। नेक्स्ट अपन लेके चलते हैं dicot root and monocot root, द्विबीजपत्री जड़ और एक बीजपत्री जड़ की आंतरिक संरचना या एनाटॉमी। एक महत्वपूर्ण सूचना और दे दूं आपको, अगर आप, अ, फर्स्ट ग्रेड के साथ साथ में रीट की तैयारी कर रहे हैं अभी वर्तमान में, अगर केवल फर्स्ट ग्रेड की तैयारी कर रहे हैं तब कोई बात नहीं है, लेकिन रीट की अगर तैयारी कर रहे हैं तो अपन ने 10-11 वीडियो पहले बनाए हुए हैं, उनके आगे के क्रम को कंटिन्यू करते हुए अपन सारे के सारे जो साइंस लेवल 2 वाला है उसके पूरे के पूरे वीडियो ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन जितने मैक्सिमम बन सकते हैं वो डालने की कोशिश करेंगे कुछ दिनों के बाद में, 2-4-5 दिन बाद में। उसकी डेट मैंने एक डाल रखी है कम्युनिटी वाले लिंक पे, तो उसके हिसाब से अपन पर डे का उसमें डालेंगे। इनका इससे वीडियो से कोई लिंक नहीं है, ये वीडियो, वीडियो स्वतंत्र रूप से चलेंगे। उनके साथ साथ में पर डे के 2 वीडियो आएंगे, एक रीट वाला होगा और एक ये होगा। और इसके अंदर आप क्या करोगे कि जो पूरी दस, छठी से लेकर 10वीं क्लास की आरबीएसई प्लस एनसीईआरटी है उसके सारे क्वेश्चन मैं कंप्लीट रूप से आपको करवा दूंगा, जितने अधिक संभावित बढ़ सकते हैं मैं खुद बनाने में लगाऊं। तो अगर आपने रीट का तैयारी कर रहे हो तो आपके लिए वो वीडियो भी काम के होंगे, केवल फर्स्ट ग्रेड की तैयारी कर रहे हो तो उनसे कोई आपका लेना देना नहीं है। देखें dicot root और monocot root, एक अपन 3 सिस्टम पढ़े थे, ईटीएस, जीटीएस और वीटीएस, उसके अकॉर्डिंग अपन क्रम से चलते हैं। तो सिंपल सा जो प्रोसेस आता है वो एपिडर्मिस आती है ईटीएस सिस्टम में, उसके बाद में आपके कोर्टेक्स है, कोर्टेक्स के बाद में पेरिसाइकल है, पेरिसाइकल के बाद में पिथ है। ये चार, तीन चार चीजें किस में आ गई, ये आ गई किस में आपके जीटीएस सिस्टम में, और वेस्कुलर बंडल वगैरह के आ गए वीटीएस सिस्टम में। उसी क्रम में लेते हैं। देखो यहां पर सबसे पहली लेयर होती है एपिब्लेमा। रूट के अंदर ऐसी एपिडर्मिस, ऐसी एपिडर्मिस जो कि जल का या किसी चीज को एब्जॉर्ब करती हो, अवशोषण करती हो, उसको एपिडर्मिस से संबंधित एक पर्टिकुलर नाम और दे दिया जिसको क्या बोला गया, एपिब्लेमा। इसके ऊपर बहुत सारे रोम होते हैं, बहुत सारे हेयर होते हैं, क्योंकि जड़ें तो आप देखते हो, जड़ों के ऊपर तो बहुत से ज्यादा मात्रा में क्या होंगे, हेयर होंगे, तो इसलिए इसको रोमिल परत या पिल्लीफेरस लेयर भी कहा जाता है। तो एक तो बात याद रखनी है, एपिब्लेमा क्या नाम बोल सकते हैं इसको, पिल्लीफेरस लेयर, रोमिल परत भी बोलते हैं।
ठीक है, क्या बोलते हैं? रोमिल परत सबसे बाहरी है, आपको पता ही है। एपिडर्मिस सबसे बाहरी परत में एक बात अपन ने देखी थी, आपके रट जानी चाहिए अभी तक, कि यहां पर क्या नहीं प्रेजेंट होता, स्पेस एब्सेंट होता है, सारी की सारी चीजें आपस में जुड़ी होती हैं। रूट की जो एपिब्लेमा है या एपिडर्मिस है, उसके ऊपर क्यूटिकल स्टोमेटा एब्सेंट होते हैं, ये बात याद रखनी है। क्यूटिकल भी नहीं होता, स्टोमेटा की आवश्यकता कहां है, रंध्र तो होंगे नहीं रूट के अंदर, और ऊपर जो क्यूटिकल का आवरण है वो भी नहीं पाया जाता। हेयर प्रेजेंट होते हैं, ये बात याद रखनी है। क्या याद रखनी है? हेयर यहां पर क्या होते हैं, प्रेजेंट होते हैं। ये अलग बात हो गई एपिब्लेमा की। स्पेस एब्सेंट है ये, स्पेस कौन सा, कि जो एपिडर्मिस की सेल हैं उनके बीच में क्या होगा, स्पेस नहीं होगा, वो सीधी की सीधी रूप से एक समान रूप से व्यवस्थित होती है। क्लियर है? क्यूटिकल का आवरण नहीं पाया जाएगा, स्टोमेटा एब्सेंट होगा, और हेयर यहां पर क्या होंगे, प्रेजेंट होंगे। जो भी कैसे होंगे, यूनिसेलुलर। स्टेम में अपन ने देखा था क्या, मल्टी सेलुलर थे, यहां पर क्या है, यूनिसेलुलर टाइप के जो है वो हेयर है वो पाए जाएंगे। कई कई बार क्या होता है कि किसी कारण से एपिब्लेमा जो लेयर है वो नष्ट हो जाती है, तो एपिब्लेमा लेयर के नष्ट हो जाने से, एपिब्लेमा लेयर के नष्ट हो जाने से, ये बात मैं बोल रहा हूं आप लिख लेना, एपिब्लेमा लेयर के नष्ट हो जाने से लिग्निन व सुबेरिन युक्त कुछ लेयर और तैयार हो जाती हैं, इसी को बोलते हैं एक्सोडर्मिस। क्या लिखोगे यहां पर, एपिब्लेमा के नष्ट होने पर लिग्निन और सुबेरिन युक्त ये बन जाती है, जिससे क्या होगा कि बैक्टीरियल प्रोटेक्शन होगा और बाहरी कोई चीजें हैं वो प्लांट की जो tissue है उसके अंदर एंटर नहीं कर पाएंगी, ये रक्षात्मक आवरण की तरह ये काम करने लग जाएंगी। कौन, एक्सोडर्मिस। इसकी अनुपस्थिति में अगर ये टूट जाए, खत्म हो जाए तो ठीक है, तो एक्सोडर्मिस यहां पर पाई जाती है। आपने अगर सिस्टम देखा था पहले तो एक्सोडर्मिस, कोर्टेक्स और एंडोडर्मिस ये सारे के सारे किस में आते थे, कोर्टेक्स के मेन पार्ट थे, जो कि ग्राउंड tissue सिस्टम का पार्ट है। ये किसका था, एपिडर्मल tissue सिस्टम। ये क्या है, ग्राउंड tissue सिस्टम। इतना ही, ये पांच भी इसमें आता है, छह भी इसमें आता है, दो तीन चार पांच छह, ये सारे के सारे क्या हैं, यहां से लेकर यहां तक किस कौन सा सिस्टम है, जीटीएस। ये कौन सा सिस्टम है, वीटीएस। ये कौन सा सिस्टम है, ये है आपके वीटीएस, ये ईटीएस। ठीक है, इस प्रकार से सिस्टम अपन ने पढ़ लिए थे। आगे देखो, एक्सोडर्मिस के बाद में अपन क्या लेते हैं, कॉर्टेक्स। कॉर्टेक्स में ज्यादातर क्या होता है, कॉर्टेक्स में आपने पहले भी देखा है कि किससे बना होता है, मैक्सिमम पैरेन्काइमा सेल्स हैं, और इसके अंदर स्पेस क्या होता है, प्रेजेंट होता है। देखो यहां स्पेस एब्सेंट, यहां प्रेजेंट और अगले वाले में एब्सेंट आएगा, ये क्रम कुछ ऐसा ही चलता है, ठीक है। Present, hair absent, sorry space absent, space क्या है यहां पर प्रेजेंट, फिर स्पेस एब्सेंट, ये तीन क्रम चलेगा इसका। इतनी बातें याद रखनी है, पैरेन्काइमा का बना हुआ और यहां पर स्पेस प्रेजेंट है, ज्यादा कुछ बात नहीं, इंपॉर्टेंट बात मैं अभी बता दूंगा। एंडोडर्मिस में एक बात को क्या याद रखनी है, स्पेस क्या है यहां पर एब्सेंट होता है, ठीक है। कैस्पेरियन स्ट्रिप प्रेजेंट और पासेज सेल प्रेजेंट। प्रोटोजाइलम है उसके सम्मुख भाग पर पासेज सेल होती हैं और कैस्पेरियन पट्टिका पाई जाती है, किसमें, एंडोडर्मिस के अंदर। मैं डाइकोट स्टेम की बात कर रहा हूं अभी, ठीक है। ये वाली बात किसकी याद रखनी है, एंडोडर्मिस की याद रखनी है। आगे पेरिसाइकिल के बारे में कोई ज्यादा याद नहीं रखना आपको, पेरिसाइकिल के बारे में ये याद रखना है, प्रेजेंट तो है ही है, और इसमें भी कौन सी पेरिसाइकिल में पी से याद रखना, पैरेन्काइमा सेल ही होती है। एक बात और याद रखनी है कि कोई पैरासाइटिक प्लांट है और एक्वेटिक प्लांट है, उनमें पेरिसाइकिल एब्सेंट होती है। एक्वेटिक प्लांट और पैरासिटिक प्लांट है, परजीवी कोई पादप है और कोई जलीय पादप है, उनके अंदर ये क्या होती है, एब्सेंट होती है। अभी कोई बहुत बहुत इंपॉर्टेंट बात नहीं आई है, मैं आते ही बता दूंगा आपको। पित्त है, इसके बारे में देखो अपन एक ट्रिक पढ़ी थी, पित्त के बारे में एक ट्रिक पढ़ी थी, monocot root, dicot root, monocot stem, dicot stem, ये क्रम पढ़ा था अपन ने। तो जो डाइकोट स्टेम है उसमें अपन ने पढ़ा था कि छोटी होती है या अल्प विकसित होती है, ये बात याद रखनी है, ये इंपॉर्टेंट बात है जिसको अपन ने ट्रिक से पढ़ भी लिया था। ऐसा अपन ने पढ़ा था, monocot root है, dicot root है, मोनोकोट स्टेम है, डाइकोट स्टेम है, इनकी पित्त पढ़ी थी अपन ने। यहां पढ़ा था बड़ी, यहां पढ़ा था छोटी, यहां पढ़ा था अनुपस्थित या बहुत छोटी, और यहां विकसित होती है, ठीक है। इस तरह का अपन ने क्रम पढ़ लिया था। ये पित्त की बात होगी छोटी या अनुपस्थित। अब देखो, अब इंपॉर्टेंट बात आती है, एक बात तो ये होगी, एक बात इंपॉर्टेंट हो ये हो गई। अब देखो इसमें आपको याद क्या रखना है, मेरे को आप खुद बता दो। वेस्कुलर बंडल है जो संवहन पुल है वो अपने किन चीजों से बना होता है। अगर डाइकोट की बात आएगी, डाइकोट की बात आएगी तो एक तो जाइलम जाइलम के साथ में फ्लोएम, और इनके बीच में प्रेजेंट होता है क्या, कंजेक्टिव tissue और कैम्बियम भी बोल सकते हैं इसको। प्रारंभ में कैम्बियम एब्सेंट होता है, जब शुरुआत होती है ना इसकी तो प्रारंभ में एब्सेंट होता है, ये कनेक्टिव tissue जोड़े रखता है, लेकिन जैसे जैसे प्लांट का डेवलपमेंट होता है और रूट बड़ी होती जाती है, उसके बाद में जाइलम और फ्लोएम के बीच में कैम्बियम प्रेजेंट होने लग जाता है। शुरू में कंजेक्टिव tissue ही होता है, ठीक है। अब मेरे को क्वेश्चन बताते जाओ आप सीधा सीधा, जाइलम किस प्रकार का है रूट के अंदर, एक्सार्क, एंडार्क या मीजार्क? बताओ, एक्सार्क, एंडार्क या मीजार्क। अगर आपके पास खुद के पास आंसर आ गया तो इसका मतलब आपकी तैयारी बढ़िया चल रही है। अपन ने पढ़ा था रूट अंदर होते हैं तो एक्सार्क याद रखना, स्टेम ऊपर होता है एंडार्क याद रखना। इसका मतलब इसके अंदर जाइलम कैसा हो गया, जाइलम हो गया एक्सार्क। एक बात तो ठीक है। आगे बात, ये जो वेस्कुलर बंडल सिस्टम है इसके तीन प्रकार पढ़े थे अपन ने, एक रेडियल पढ़ा था, एक कंजॉइंट पढ़ा था, एक कंसेंट्रिक पढ़ा था। ये कैसा प्रकार है, कैसा है, रेडियल। और रेडियल में भी कैसा है, रेडियल में भी तो कुछ अंतर था ना, पोलीआर्क है या डाईआर्क से लेकर आपके हेक्सार्क तक है, तो ये क्या है, डाइकोट स्टेम है, तो dicot root है, और डाइकोट में डी से शुरू हो रहा था तो यहां पर रेडियल है, और बी रेडियल के साथ साथ में डाई आर्क टू हेक्सार्क तक होता है ये। और रेडियल का मतलब क्या था कि अलग अलग त्रिज्या के ऊपर क्या होते हैं, अलग अलग त्रिज्या के ऊपर जाइलम और फ्लोएम होते हैं, ठीक है। जाइलम भी यहां पर डेवलप है, ठीक है, और फ्लोएम भी यहां पर डेवलप होता है। ये वाली बातें आपको याद रखनी है, किसमें, एनाटॉमी ऑफ dicot root. मैं देखो एक मिनट में, ये भी सूर्यमुखी का ही है एग्जाम्पल, अपन ने किसका पढ़ा है, एग्जाम्पल पढ़ा है सूर्यमुखी। चने में भी ऐसा ही होता है, चने का भी याद रख लेना चाहिए, एग्जाम्पल पढ़ लिया अपन ने। देखो सबसे बाहर वाली लेयर को एपिब्लेमा बोलते हैं, हेयर प्रेजेंट होते हैं यूनिसेलुलर, एक बात याद रखनी है, हेयर प्रेजेंट होते हैं वो भी यूनिसेलुलर, एक नंबर बात। दूसरे नंबर बात, इसके नष्ट हो जाने पर एक लेयर बन जाती है, इसको क्या बोलते हैं, एक्सोडर्मिस बोलते हैं। कॉर्टेक्स वही पैरेन्काइमा स्पेस प्रेजेंट होगा। जब आप इनके छऊ के छऊ लिख लोगे फिर उसको कंपेरेटिव याद करोगे तो बहुत शानदार याद हो जाएगा। एंडोडर्मिस है, उस पर कैस्पेरियन स्ट्रिप और पासे सेल पाई जाती हैं, ये बात याद हो गई। पेरिसाइकिल वही पैरेन्काइमा की बनी हुई, और पिथ है छोटी होती है, अल्पविकसित होती है, याद रख लेना। वेस्कुलर बंडल है जाइलम, कंजेक्टिव tissue, फ्लोएम, कुछ समय बाद में डेवलप होने के बाद में जाइलम है, कैम्बियम है और फ्लोएम है, ठीक है, ये बात हो गई। उसके बाद में जाइलम कैसा, एक्सार्क टाइप का है, इनका अरेंजमेंट कैसा है, रेडियल है, रेडियल में भी कैसा, डाईआर्क टू हेक्सार्क, दो से लेकर छह तक इनकी संख्या होती है किसकी, वेस्कुलर बंडल की।
क्लियर है? ये बातें आगे किसकी? डाइकोट स्टेम की। अब कोई दिक्कत नहीं आएगी, dicot root की आ गई, अब कोई दिक्कत नहीं आएगी किसमें? monocot root में। मोनोकोट के अंदर यहां मक्का का एग्जाम्पल पढ़ना है, यहां जो पढ़ा था अपन ने किसका? सूर्यमुखी का। देखो वही बातें लिख लो, space absent, cuticle absent, stomata absent, hair present, unicellular और डाइकोट से भी ज्यादा, इससे भी ज्यादा क्या प्रेजेंट होते हैं? हेयर प्रेजेंट होते हैं। एक तो ये बात सेम की सेम ही हो गई। सेम ऐसी की ऐसी कंडीशन इसमें होती है। एक्सोडर्मिस कब आएगी? अगर एपिब्लेमा किसी कारण से क्या हो जाती है, नष्ट हो जाती है, तो कौन सी लेयर काम करेगी? एक्सोडर्मिस काम करेगी। क्लियर है? सेम टू सेम बात। कॉर्टेक्स, कॉर्टेक्स में क्या याद रखोगे? सेम पैरेन्काइमा, स्पेस प्रेजेंट है और डाइकोट से ज्यादा डेवलप होता है, डाइकोट से ज्यादा डेवलप होता है। क्लियर है? आगे देखो एंडोडर्मिस में जाओगे वही बात है। अब देखो यहां पर एक इंपॉर्टेंट बात बता देता हूं आपको, क्या लिखोगे? कैस्पेरियन स्ट्रिप प्रेजेंट, परंतु इसमें अपवाद क्या लिखोगे कि परिपक्व कोशिकाओं में, मैच्योर सेल के अंदर एब्सेंट होती है। ये कैस्पेरियन स्ट्रिप प्रेजेंट होती है छोटी कोशिकाओं में शुरुआत में, लेकिन जैसे कोशिकाएं मैच्योर होती हैं उनके अंदर कैस्पेरियन स्ट्रिप नहीं पाई जाती, पासेज सेल पाई जाती हैं, पासेज सेल प्रेजेंट। ठीक है, आगे क्या आ गया? पेरिसाइकल। पेरिसाइकल के लिए वही बातें याद रखोगे, कोई लंबी चौड़ी याद नहीं रखनी। प्रेजेंट है और पेरेन्काइमा का बना हुआ है। ठीक है, क्लियर बात हो गई। पित्त की बात देखो, ट्रिक से अपन ने याद कर लिया था क्या, अभी बात तो चली थी ट्रिक की। पित्त कैसी होती है? पित्त होती है बड़ी। Monocot root, dicot root, monocot root के रूट के अंदर क्या थी? बड़ी थी पित्त। ठीक है, ये मज्जा। आगे उसके बाद में जाइलम और कंजेक्टिव tissue और फ्लोएम क्या एब्सेंट है?
कैम्बियम एब्सेंट। एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताऊं कि फ्लोएम के अंदर वही बात है, फ्लोएम पैरेन्काइमा नहीं होता। अपन एक बात जब पहले डिटेल पढ़ी थी तो ऐसा देखा था कि मोनोकोट के अंदर फ्लोएम पैरेन्काइमा एब्सेंट होता है, ये याद रखना। तो मोनोकोट स्टेम में भी नहीं था और monocot root के अंदर भी नहीं है, फ्लोएम के अंदर पैरेन्काइमा सेल्स नहीं पाई जाती। अब देखो जाइलम कैसा हो गया, एक्सार्क या एंडार्क? बिल्कुल ऑब्वियसली क्या बात है, एक्सारिक होगा, क्योंकि ये भी किसकी बात कर रहे हैं अपन, रूट की बात कर रहे हैं। उसके बाद में ये जो स्थिति है वो कैसी होगी, रेडियल होगी क्या? बिल्कुल रेडियल होगी। और रेडियल के साथ साथ में क्या होगा, रेडियल के साथ साथ में होगा क्या, रेडियल के साथ साथ में होगी hexarch condition, sorry polyarch condition. Polyarch मतलब छह से अधिक जो होंगे वेस्कुलर बंडल की संख्या छह से अधिक होगी। ये वाली कंडीशन किसकी आ गई, इसकी आ गई। इतना ही सब आपको याद रखना है, किसके अंदर, इसके अंदर याद रखना है। ये वाली बात आ गई किसमें। अब देखो क्लोज और ओपन की भी बात करें तो यहां भी वेस्कुलर बंडल क्या हो गया, क्या हो गया, क्लोज हो गया ना। अगर रूट में भी याद करें तो क्लोज ही होगा ना, क्योंकि कैम्बियम क्या है, एब्सेंट है। कैम्बियम जहां होता है वहां ओपन होता है। और इसके अंदर आप बोलोगे वेस्कुलर बंडल कैसा है तो क्या याद रखोगे, क्या याद रखोगे कि इसके अंदर ओपन होता है। जहां कैम्बियम होता है, जहां सेकेंडरी ग्रोथ होती है, वहां क्या होता है, जो वेस्कुलर बंडल है, जाइलम और फ्लोएम है, वो क्या होते हैं, ओपन टाइप के होते हैं। बाकी सब जगह क्या होते हैं, क्लोज टाइप के होते हैं। ये क्लियर हो गया। अब आपको देखो मैं डायग्राम दिखाता हूं, एक डायग्राम देखिए। सबसे पहले आपको नजर आ रहा है क्या, dicot root का एक डायग्राम। एपिब्लेमा लेयर है, एपिब्लेमा लेयर के नीचे कॉर्टेक्स है। कॉर्टेक्स के बाद में आपको क्या नजर आ रहा है, कॉर्टेक्स के बाद में नजर आ रहा है आपको एंडोडर्मिस। एंडोडर्मिस के बाद में क्या है, पेरिसाइकल है। पेरिसाइकल अंदर का भाग क्या है, पिथ है। और वेस्कुलर बंडल है, वेस्कुलर बंडल में जाइलम और फ्लोएम है और कैम्बियम। ये आपको डायग्रामेटिकली नजर आ रहा है। ठीक उसी तरह से आप जब किस में चलोगे, monocot root का डायग्राम देखिए। monocot root के डायग्राम में आपको सबसे बाहर वही एपिब्लेमा लेयर है, इसी को एपिडर्मिस लेयर भी बोलते हैं। एपिडर्मिस का एक पार्ट है, ऐसा पार्ट जो कि वाटर को एब्जॉर्ब करता है, जलीय पदार्थों को एब्जॉर्ब करता है, उसको क्या बोल देते हैं, एपिब्लेमा बोलते हैं। रोम खूब ज्यादा पाए जाते हैं इसलिए इसको रोमिल परत बोलते हैं। क्लियर हो गया। ये डायग्राम में आपको दूसरी बात नजर आ रही है, कॉर्टेक्स है। कॉर्टेक्स के बाद में वही एंडोडर्मिस है। एंडोडर्मिस के बाद में क्या है नजर आ रहा है, एंडोडर्मिस के बाद में आपको आ रहा है पेरिसाइकल, अंदर की साइड में पित्त है, पित्त बड़ी है, विकसित है, और उसके बाद में वेस्कुलर बंडल है, जाइलम और फ्लोएम यहाँ पर कंप्लीट विकसित नहीं है लेकिन कैम्बियम एब्सेंट है। ये वाली कंडीशन आ गई किसकी, monocot root और dicot root में अपन ने कंपैरेटिवली एनाटॉमिकली स्टडीज की। देखिए आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।